हेलो डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। आज इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे euploidy या polyploidy डिस्कस करते हैं और इसका कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं। सबसे पहले हम डिफाइन करते हैं what is polyploidy. अभी इस polyploidy का क्या मतलब है, तो पोली का मतलब है मेनी, प्लाइडी का मतलब है सेट ऑफ क्रोमोसोम। असल में polyploidy क्या होता है? If the cell contain more than the two pair set of chromosome, ऐसा कंडीशन जिसमें एक सेल में टू सेट जो होते हैं क्रोमोसोम की, टू पेयर ऑफ सेट के जो क्रोमोसोम होते हैं, इससे अगर ज़्यादा सेट्स होते हैं तो इसको हम क्या कहते हैं, polyploidy कहते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ कि इसका मतलब ये है कि nucleus contain more than its normal complement of chromosome, कि जिस सेल की न्यूक्लियस में जो नॉर्मल नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं इसमें ज़्यादा होते हैं। इसका, इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, सपोज अगर एक सेल है और इसमें एक क्रोमोसोम है तो इसको हम हेप्लाइड कहते हैं। एक सेल है दूसरा, अगर इसमें क्या होता है कि इसमें असल में टू पेयर होते हैं क्रोमोसोम के, तो इसको हम डिप्लाइड कहते हैं, मतलब एक पेयर ये है और एक पेयर ये है। जिस तरह हमारा बॉडी जो है इसमें 46 क्रोमोसोम है और ये 46 क्रोमोसोम जो है असल इसमें twenty, twenty, twenty three pair है। मतलब ये है कि हमारे टू सेट्स ऑफ क्रोमोसोम है इसमें, मतलब हर क्रोमोसोम जो है वो पेयर फॉर्म में होते हैं, ये नॉर्मल होता है। Polyploidy में क्या होता है कि असल में क्रोमोसोम की अगर तीन कॉपी आती है, सपोज वन टू थ्री, अगर थ्री कॉपीज है क्रोमोसोम की, थ्री सेट्स है, तो इसको हम फिर क्या कहते हैं, इसको हम, अ, ट्रिप्लाइडी कहते हैं, थ्री सेट। इसी तरह अगर फोर सेट्स है तो इसको हम क्या कहते हैं, टेट्राप्लाइडी। अगर फाइव है तो इसको हम क्या कहते हैं, पेंटाप्लाइडी। अगर सिक्स है तो ये हेक्साप्लाइडी है। अभी ये क्या है, इसका मतलब ये है कि जो आपके नॉर्मल क्रोमोसोम होता है इससे जो सेट्स है वो ज़्यादा होते हैं, इसको हम polyploidy कहते हैं या euploidy कहते हैं। अभी इसका काज क्या है, ये क्रोमोसोम क्यों ज़्यादा हो जाते हैं, तो एक काज इसका क्या है, non disjunction of sister chromatid. Non disjunction of sister chromatid का क्या मतलब है कि नॉर्मली जब मियासिस होता है तो सपोज ये एक सेल है, ये डिवाइड होता है तो इसमें हाफ क्रोमोसोम टू सेट्स ऑफ क्रोमोसोम इसमें आ जाता है और टू इसमें आ जाते हैं, नॉर्मल कंडीशन होते हैं। लेकिन बात क्या होते हैं कि जो मियासिस है इसमें नॉन डिसजंक्शन होते हैं, दो क्रोमोसोम जो है वो सेपरेट नहीं होता प्रॉपर तरीके से, तो कुछ सेल्स में ज़्यादा आती है और कुछ सेल में कम जाते हैं। तो इसको मतलब नॉन डिसजंक्शन प्रॉपरली नहीं होता है, तो इस वजह से सेल्स में क्रोमोसोम एक्स्ट्रा आ जा जाते हैं, मतलब एबनॉर्मल क्रोमोसोम होते हैं। इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं Polyploidy.